हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी ठीक होंगे, अच्छे होंगे। मेरा नाम है सुधीर और आज हम पढ़ेंगे chapter number three India and India and the world के बारे में। तो देखिए यहाँ पे क्या कौन सी चीज़ें हैं। यहाँ पे हैं calendars, famous personality, governments, famous building and architect sorry structure, capital, airport, important days and organisation, ancient civilization और वर्ल्ड रिलीजन्स के बारे में हमें पढ़ना है। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। सबसे पहला क्वेश्चन है, this country was once one of the fifteen republic that make up Soviet Union. It lies on source of the Baltic Sea in Europe. Its capital is Riga. Name the country. तो देखिए क्वेश्चन अगर आपको रीगा पता है ना, रीगा किसकी कैपिटल है, तो आप जान सकते हैं। तो देखिए ना, पंद्रह रिपब्लिक को मिला के सोवियत यूनियन बनता था, ठीक है ना, ठीक ना। अब यहाँ पे क्या है, ये बाल्टिक सी के किनारे है और इसकी कैपिटल है रीगा। तो ये कंट्री कौन सी है, तो ये है लताविया, ठीक है। क्या है, लताविया कंट्री है। तो लताविया कंट्री की कैपिटल क्या है, रीगा। अब यहाँ पे है उज्बेकिस्तान, तो उज्बेकिस्तान की कैपिटल क्या है, ताशकंद। क्या है, ताशकंद, ठीक। फिर रशिया की कैपिटल आप जानते ही हैं मॉस्को, और जॉर्जिया की कैपिटल क्या है, तबलीसी, तबलीसी, ठीक है। चलिए आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे। Which calendar है the birth of the Jesus Christ at the central event. तो जो जीसस क्रिस्ट के बेस है जो कैलेंडर, उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं ग्रेगोरियन कैलेंडर। यानी कि जो कैलेंडर जैसे जनवरी फरवरी चल रहा है ना, ये है आपका है ग्रेगोरियन कैलेंडर, ठीक है ना। अब जो शक कैलेंडर है, इंडिया में जो कैलेंडर यूज़ होता है ये है आपका शक कैलेंडर, ठीक है ना। इसे हम कहते हैं इंडियन कैलेंडर। क्या कहते हैं, इंडियन कैलेंडर, ठीक है। अब देखिए ये लूनर कैलेंडर क्या होता है। लूनर का मतलब होता है चंद्रमा। तो चंद्रमा के जो आ, पूरे महीने में यानी मासिक चरणों में किस तरीके का होता है, उसके हिसाब से यहाँ पे लूनर कैलेंडर बनता है। Third number, which civilization was the first to develop in a written language. यानी कि ऐसा कौन सा सिविलाइजेशन था जहाँ पे सबसे पहले रिटर्न यानी लिखे हुए साक्ष्य मिले, तो ये था आपका मेसोपोटामिया। क्या था, मेसोपोटामिया। देखिए कहीं कहीं पे क्वेश्चन के आंसर में आपको ये भी दे रखा होगा कि चाइना, ठीक है ना, कि सबसे पहले जो रिटर्न वाली चीज़ें मिली वो चाइना में मिली। और चाइना में जो हड्डी कहाँ पे लिखा जाता था रिटर्न फॉर्म में, हड्डियों यानी कि बोन्स के ऊपर, जो एनिमल्स की बोन्स होती थी उनके ऊपर लिखा जाता था, ठीक है। चलिए तो अभी लेकिन यहाँ पे आंसर जो olympiad जो संस्था है उन्होंने जिसको आंसर माना था ये था मेसोपोटामिया, ठीक है। तो क्वेश्चन आप ध्यान से करिएगा क्योंकि कुछ क्वेश्चन में ऐसे ऑप्शंस आ जाते हैं कि आपको गड़बड़ करना होता है, ठीक है ना, मतलब कि आ, आपको कंफ्यूज कर देगा। तो लेकिन अभी यहाँ पे जो ये आंसर था ये था मेसोपोटामिया, ठीक है। चलिए अब देखिए मेसोपोटामिया जो है ये कहाँ पे है, ठीक है ना, ये ईरान में है और यहाँ पे यूफ्रेट्स और टिग्रिस नदी के बीच में ये था मेसो, ठीक है ना। मेसो का मतलब ये होता है बीच में, तो इन दोनों नदियों के बीच में ये था। चलिए अब ये जो इंडस वैली सिविलाइजेशन है ये सिंधु नदी के किनारे था, और सिंधु नदी क्या है, पाकिस्तान की सबसे लंबी नदी कौन सी है आपकी, सिंधु नदी। चलिए चाइनीज़ जो आपका सिविलाइजेशन था, ये किस नदी के किनारे था? ये येलो रिवर के किनारे था, जिसे हम कहते हैं Hwangho river. Question number 4, the United Nation is an intergovernmental organisation that promote the international cooperation. What did the organisation officially begin? तो क्वेश्चन ये कह रहा है कि यूनाइटेड नेशन जो संस्था है वो कब बनी गई? तो ये बनी थी 1945 में, ठीक है ना। कब बनी थी? 1945 में। और इसका जो हेडक्वार्टर है, हेडक्वार्टर इसका कहाँ पे है? न्यूयॉर्क। न्यूयॉर्क कहाँ पे है? यूएसए, यानी कि अमेरिका में, ठीक है। हेडक्वार्टर पूछा जाता है, ध्यान रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर आते हैं 5 पे। The twin Keck observatory telescope are the world most scientifically productive optical and infrared telescope. Where is the Keck observatory located? तो क्वेक ऑब्जर्वेटरी लोकेटेड आपका कहाँ पे है? तो ये हवाई आइलैंड पे। और हवाई आइलैंड में आपके जो वोल्केनो है, सबसे एक्टिव वोल्केनो है, तो वहाँ का एक वोल्केनो का नाम है किलाऊ, किलाऊ, ठीक है। और माउना लोआ, माउना लोआ, ठीक है ना। ये सब क्या है? वोल्केनो के नाम है जो सबसे ज़्यादा एक्टिव है, मतलब फटते रहते हैं बीच बीच में। चलिए question number 6, he united the tribes of the North East Asia to become the first Mongol emperor. Under his empire occupied the most Asia. Who is the remarkable ruler? Question ये कह रहा है कि ये इन्होंने क्या किया कि जो ट्राइब्स थी नॉर्थ ईस्ट एशिया की, उनको क्या किया, यूनाइट किया। साथ ही साथ ये मंगोल के पहले आपके सम्राट बने, ठीक है ना। और इन्होंने बहुत एशिया का जितना भी आपका जगह था, एम्पायर था, उस सबको इन्होंने क्या किया, कब्जा कर लिया। तो ये कौन है? तो ये है आपका चंगेज़ खान। कौन है? गंगेश खान लिखा है, ठीक है ना, चंगेज़ खान ही है। ये किस धर्म से रिलेटेड है? तो ये रिलेटेड है टेंगरी धर्म। एक होता है टेंगरी धर्म, तो ये टेंगरी धर्म के भक्त थे, ठीक है। चलिए आगे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 7 पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 7 क्या है? Which great arch is built by Muhammad Quli Qutb Shah in nine fifteen ninety one to commemorate the end of the plague of the city? ठीक है, तो ये कब बनाया गया? जब उस सिटी में प्लेग एक बीमारी होती है जो चूहों से फैलती है, ठीक है, जब वो बीमारी खत्म हो गई तो उसमें बनाया गया। तो ये है आपका चार मीनार, और चार मीनार आपका कहाँ पे है? हैदराबाद में, ठीक है ना। अब देखिए कुतुब मीनार आपका न्यू दिल्ली में, इसको कितने बनवाया था? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। फिर है एक मीनार मस्जिद रा, राजपुर में है, तो ये आपका कहाँ पे है? ये है आपका कर्नाटक में, ठीक है। आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर 8 पे, हर एक डायनेस्टी वाज फाउंडेड बाय, तो हर एक डायनेस्टी को किसने शुरू किया था? तो इनका नाम है बिंबिसार। क्या नाम है? बिंबिसार, ठीक है। अब देखिए बिंदुसार, बिंदुसार कौन है? ये चंद्रगुप्त मौर्य हैं, जो मौर्य सम्राट के संस्थापक थे, उनके बेटे हैं। कौन? बिंदुसार। फिर है चंद्रगुप्त मौर्य, तो चंद्रगुप्त मौर्य कौन है? मौर्य साम्राज्य के संस्थापक। कौन है? मौर्य साम्राज्य के संस्थापक। फिर ये देखिए यहाँ पे पुष्यमित्र, तो पुष्यमित्र जो हैं इन्होंने कौन सी स्टार्ट की थी? तो इन्होंने की थी Shunga dynasty, S H U N G, Shunga dynasty, ठीक है ना। चलिए question number 9, which of the following Vedas contain The knowledge of Ayurveda, Ayurveda का नॉलेज किस वेद में लिखा गया है? तो ये लिखा गया है अथर्ववेद में। सबसे पुराना वेद कौन सा है? तो ये है आपका ऋग्वेद। ऋग्वेद की रचना किसने की? विश्वामित्र जी ने। Question number 10, the ultimate goal of this religion is attaining the state of nirvana, this escaping the cycle of suffering and rebirth. It also believe the principle of ahimsa, that is not harming life in any form. Which great religion is this? देखिए क्वेश्चन ये कह रहा है कि इस रिलीजन का जो अल्टीमेट गोल है वो है निर्वाण को अटेन करना, साथ ही साथ जो हमारी साइकिल है रीबर्थ होने की, मरने की और सफ़र करने की, ठीक है ना, इन सब चीज़ों को ख़त्म करके, और साथ ही साथ अहिंसा पे यहाँ पे धर्म दिया गया कि किसी भी जानवर को किसी प्रकार की हिंसा ना पहुँचाई जाए, ठीक है ना। तो ये कौन सा आपका धर्म है? तो ये है आपका बुद्धिज़्म, ठीक है ना। तो बुद्धिज़्म किसने शुरू किया था? गौतम बुद्ध जी ने। और इनको इनलाइटमेंट यानी कि ज्ञान कहाँ पे प्राप्त हुआ था? बोध गया में, ठीक है ना। चलिए, बोध गया कहाँ है? बिहार में। आगे आते हैं question number 11, the Indus valley civilization was the bronze age civilization. It the most whispered of the three early civilization of the world. Which of the following is the most frequently portrayed animal on the Harappan seals? तो देखिए हड़प्पन की सील्स पे किस जानवर की सील लगी होती थी, क्वेश्चन ये पूछा गया है। तो ये है आपका यूनिकॉर्न, ठीक है ना। यूनिकॉर्न जो है वो स्कॉटलैंड एक कंट्री है, स्कॉटलैंड, ठीक है ना। स्कॉटलैंड कंट्री का नेशनल एनिमल है आपका कौन? यूनिकॉर्न, ठीक है ना। लेकिन ऐसा बताया जाता है कि यूनिकॉर्न जैसा कोई भी जानवर इस दुनिया में नहीं है, ठीक है। चलिए आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर 12 पे। A general of French Revolution seized the power and crowned himself Emperor of France. Under him, France expanded its boundary. After disastrous French invasion of Russia, he was exiled to the island of the Saint Helena, where he died. Who was the great French general? तो क्वेश्चन ये है कि यहाँ पे ऐसा कौन सा फ्रेंच रिवोल्यूशनरी था जिसने फ्रांस को, ठीक है ना, फ्रांस को अपना राजा घोषित किया और साथ ही साथ फ्रांस की जो बाउंड्री है उसको बहुत ही एक्सपेंड किया, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पे जब रशिया का इन्वेजन होता है तो ये भागता है, एक्साइल करता है और साथ ही साथ सेंट हेलेना में इसकी मौत होती है, सेंट हेलेना आइलैंड पे। तो ये कौन सा था ग्रैंड फ्रेंच रूलर? तो इसका नाम है नेपोलियन बोनापार्ट। कौन था ये? नेपोलियन बोनापार्ट। चलिए क्वेश्चन नंबर 13 पे आते हैं। Annie Besant was the British socialist theosophist women's right activist. What is the name of newspaper she start? देखिए क्वेश्चन ये कह रहा है कि जो एनी बेसेंट थी ये ब्रिटिश यानी कि अंग्रेज की थी, ठीक है ना, थियोसोफिस्ट थी, साथ ही साथ वुमेन राइट एक्टिविटीज़ थी, महिलाओं के लिए काम करती थी। तो इन्होंने एक न्यूज़पेपर शुरू किया था, उसका नाम क्या था? तो उसका नाम था न्यू India.
अब देखिए द हिंदू न्यूज़पेपर आपने बहुत सुना होगा, तो इसके जो संस्थापक हैं उनके बारे उनका नाम जान लीजिए, तो उनका नाम है जी सुब्रमण्य अय्यर। क्या नाम है? जी सुब्रमण्य अय्यर, ठीक है। चलिए आगे आता है fourteen number, Red Fort was the main residence of the emperor of the Mughal dynasty for the nearly two thousand year, two hundred year. It was constructed by which Mughal emperor. देखिए क्वेश्चन ये कह रहा है कि रेड फोर्ट में जितने भी मुगल एम्परर थे वो सब लोग वहीं पे रहते थे, 200 साल तक लगभग वहीं पे रहे। इट वाज कंस्ट्रक्ट, तो यहाँ पे इसको किसने कंस्ट्रक्ट करवाया था, किसने बनवाया था, तो ये है शाहजहाँ। देखिए शाहजहाँ ने दिल्ली में जो जामा मस्जिद है उसको भी इन्होंने ही बनवाया था। किसने? शाहजहाँ ने। साथ ही साथ जो आपका ताजमहल है, ठीक है ना, ताजमहल को भी शाहजहाँ ने बनवाया था, ठीक है। और देखिए अब ताजमहल के बारे में दो चीज़ें बताता हूँ। ताजमहल में जो पत्थर लगा हुआ है, ठीक है ना, वाइट कलर का, उसे हम कहते हैं संगमरमर, ठीक। और साथ ही साथ जो कोलकाता है, कोलकाता में आपका क्या है, विक्टोरिया मेमोरियल। तो विक्टोरिया मेमोरियल में यही संगमरमर पत्थर से ही ये विक्टोरिया मेमोरियल बनाया गया है, ठीक है। चलिए आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे। फोर्टीन हो गया, सिक्सटीन पे आते हैं, फिफ्टीन पे आते हैं। Which are the following airports not in India, इसमें से ऐसा कौन सा पोर्ट है जो इंडिया में नहीं है? तो देखिए यह है जीरो एयरपोर्ट। जीरो एयरपोर्ट आपका कहाँ पे है? अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल है ईटानगर और ये इंडिया में है। फिर है पैक्योंग एयरपोर्ट, ये आपका कहाँ पे है? सिक्किम में है। कहाँ पे है? सिक्किम में है, ठीक है। अब है यहाँ पे सुबांग एयरपोर्ट, तो सुबांग एयरपोर्ट आपका कहाँ पे है? यह है मलेशिया में है। कहाँ पे है? मलेशिया में है, ठीक है ना। चलिए मलेशिया की कैपिटल क्या है आप लोग कमेंट में लिख के बताइए, शायद कुआलालंपुर है, ठीक है। चलिए आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर, तो इसका आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, मैंने बताया कि नहीं बताया, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी, ये मलेशिया में, इंडिया में नहीं है। चलिए क्वेश्चन नंबर आते हैं सिक्सटीन पे। सिक्सटीन है, currently how many countries are member of United Nation. United Nation के कितने आपके जो कंट्री मेंबर हैं, तो ये है one ninety three. Question number seventeen, question number seventeen क्या है? This structure was built by an Persian king Frederick William second. It divided east and west Berlin for many years. It has chariot drawn by four horses on the top. What is called. देखिए क्या है कि इसको, ये जो बिल्डिंग आप देख रहे हैं ना, इसको किसने बनवाया था? किंग फ्रेडरिक विलियम सेकंड ने, ठीक है। ये पर्शियन यानी कि पर्शिया कंट्री के राजा थे। साथ ही साथ यहाँ पे क्या होता है, जो जर्मनी है, जर्मनी की कैपिटल आपकी क्या है, जर्मनी की कैपिटल है आपकी बर्लिन, ठीक है ना। तो क्वेश्चन ये कह रहा है कि इसको ये डिवाइड करता था ईस्ट और वेस्ट बर्लिन में कई सालों तक। तो इसके ऊपर एक चैरियट है, चैरियट का मतलब क्या है, यहाँ पे चार घोड़े आपको दौड़ते हुए दिखाई देंगे, ठीक है। तो ये सबसे ऊपर लगा हुआ है, तो इस बिल्डिंग का नाम क्या है ये आपसे पूछा गया है, तो यह है ब्रैंडनबर्ग गेट। क्या है? ब्रैंडनबर्ग गेट। तो ब्रैंडनबर्ग गेट आपका कहाँ पे है? यह है आपका बर्लिन जर्मनी में, ठीक है। चलिए आगे आते हैं question number eighteen. International Women Day celebrate on the social, economic, culture and political achievement of women. On which date International Women Day celebrated? देखिए आज है नाइन मार्च, ठीक है ना, 9 मार्च है जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, और 8 मार्च को मनाया जाता है इंटरनेशनल वुमेंस डे, ठीक है ना। वुमेंस को आगे बढ़ाने के लिए सोशल, इकोनॉमिक और कल्चर और पॉलिटिक्स में भी बढ़ाने के लिए ये दिन मनाया जाता है। चलिए question number 19, the given picture show the London most iconic building, यानी कि जो बिल्डिंग है लंदन की है, is situated on the top of the Ludgate Hill, और ये कहाँ पे है? लडगेट हिल के ऊपर है। The highest point of the city of the London, ये क्या है? Highest point of the London है, यानी कि लंदन का सबसे ऊंचा हाईएस्ट पॉइंट है ये। और ये इस पर एक डोम बना हुआ है जो दुनिया की सबसे लार्जेस्ट डोम के अंदर आता है। तो ये बिल्डिंग आपकी कौन सी है, तो ये आपको बताना है ये बिल्डिंग का नाम क्या है। इस बिल्डिंग को आपने देखा होगा कहाँ पे, मूवीज़ में देखा होगा, तो इसका नाम है सेंट पॉल्स कैथेड्रल। क्या नाम है इसका? सेंट पॉल कैथेड्रल, ठीक है ना। इसके जो आर्किटेक्ट थे उनका नाम था सर क्रिस्टोफर वैरेन। क्या नाम था? सर क्रिस्टोफर वैरेन, ठीक। चलिए अब यहाँ पे है सेंट बेसिलस कैथेड्रल, ठीक है। ये आपका कहाँ पे है? ये आपका है मॉस्को रसिया में। कहाँ पे है? मॉस्को रशिया में, ठीक है। फिर है C number Empire State Building. Empire State Building आपका कहाँ पे है? न्यूयॉर्क में। और यहाँ पे 4 नंबर है लॉयड्स बिल्डिंग, ये आपका कहाँ पे है? लंदन इंग्लैंड में। कहाँ पे है? लंदन इंग्लैंड में। चलिए question number 20, it is one of the 6 principal organ of the United Nation which includes all its member. It is the main deliberative policy making and representative organ of the UN. Name the organ of UN. तो ये कौन है? तो ये है दोस्तों इनका जनरल असेंबली। तो जनरल असेंबली का हेडक्वार्टर आपका कहाँ पे है? न्यूयॉर्क में है, ठीक है ना। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो ये है द हेग में। द हेग आपका कहाँ पे है? ये जगह आपका है नीदरलैंड में। आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर सी जो रखा है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, इसका हेडक्वार्टर आपका न्यूयॉर्क में है। और यूनाइटेड नेशन सेक्रेटरी, इसका भी हेडक्वार्टर आपका न्यूयॉर्क में है। क्वेश्चन नंबर 21, चलिए कैपिटल ऑफ त्रिपुरा, त्रिपुरा की कैपिटल क्या है? तो ये है अगरतला, ठीक है ना। तो अगरतला आपका कहाँ पे दे रखा है? यहाँ पे दे रखा है अगरतला, ठीक। सिलिकॉन वैली ऑफ इंडिया हम किसे कहते हैं? तो ये हम कहते हैं बेंगलुरु को, ठीक है ना, बेंगलुरु को। तो बेंगलुरु इसमें नहीं मिलेगा। क्वेश्चन ये पूछा था कि, कि इस वर्ल्ड ग्रिड में क्या नहीं दिया है। सी नंबर पे आते हैं, birth place of Mother Teresa. तो मदर टेरेसा का बर्थ प्लेस क्या है? स्कोपिस, ठीक है ना। स्कोपिस आपका कहाँ पे है? ये नॉर्थ मैसेडोनिया में है और इनका जन्म हुआ था 26 अगस्त नाइनटीन हंड्रेड, 1910 में, ठीक है। चलिए headquarter of the United Nation, United Nation का हेडक्वार्टर आपका कहाँ पे है? न्यूयॉर्क में। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बेंगलुरु यहाँ पे आपका नहीं मिलेगा। तो न्यूयॉर्क आपका कहाँ पे है? यहाँ पे, ठीक। चलिए खत्म होता है 21, 22 पे आते हैं। 22 नंबर क्वेश्चन, देखिए यहाँ पे एयरपोर्ट्स दिए हुए हैं और एयरपोर्ट्स पे जो आपके कोड हैं ये आपको दे रखे हैं, तो आपको ये बताना है कि इसमें से कौन सा करेक्ट मैच है, ठीक है ना।
देखिए ए टी एच, तो ए टी एच का क्या बनेगा? एम्स्टर्डम, ठीक है ना, ये एम्स्टर्डम बनेगा, ठीक है। अब मैं ये नहीं बताऊंगा, ये बताऊंगा डायरेक्ट आंसर क्या है। तो इसका आंसर है option number D, P E K, तो ये बनेगा बीजिंग, बी ई आई, बीजिंग, ठीक है ना। तो बीजिंग आपकी क्या है? कैपिटल है, किसकी? चाइना की। तो इसका जो कोड है वो क्या है? पी ई के। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 23 पे। क्वेश्चन नंबर 23 क्या है? The given logo is the of a park in which the white space form the monkey and the lion staring at each other, identify the logo. ठीक है, तो यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि ये लोगो किस चीज़ का है, ठीक है। तो ये लोगो जो है ये है आपका द पिट्सबर्ग जू का। किसका है? द पिट्सबर्ग जू का। अब देखिए पिट्सबर्ग जू है कहाँ पे, ये ज़्यादा ज़रूरी है जानना। तो ये है पेंसिल्वेनिया में, और पेंसिल्वेनिया है आपका यूएसए में। देखिए पेंसिल्वेनिया वो जगह है जहाँ पे सबसे पहले तेल निकालने के लिए कुआं खोदा गया था, ठीक है ना। फिर है ग्रैंड कैनियन नेशनल पार्क, ये आपका कहाँ पे है? ये है एरिजोना में, और एरिजोना कहाँ पे है आपका? यूएसए यानी कि अमेरिका में, ठीक है। चलिए अभी और चीज़ें यहाँ पे पढ़ना है। दुनिया का सबसे बड़ा नेशनल पार्क आपसे पूछा जाए तो यह है क्रूगर नेशनल पार्क, और ये कहाँ पे है? साउथ अफ्रीका में। फिर है, नहीं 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 नहीं, दुनिया का सबसे बड़ा नेशनल पार्क नहीं है, आ, शायद ये आ, साउथ अफ्रीका का नेशनल पार्क है, ठीक है ना। सबसे बड़ा मैं आपको बताऊंगा कौन सा है, द अटलांटा फॉल्कन्स। तो अटलांटा फॉल्कन्स आपका कहाँ पे है? ये है आपका, ये है यूएसए की फुटबॉल टीम। क्या है? यूएसए की फुटबॉल टीम, ठीक है ना। चलिए ये कोई नेशनल पार्क नहीं है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 24 पे। यहाँ पे लोगो बताना है कि ये लोगो कौन सा है और ये लोगो किसका है, ठीक है। तो ये लोगो जो है दोस्तों ये है आपका डब्ल्यू एच ओ और यूनिसेफ का, ठीक है ना। ये है आपका W H O world health organisation का, ठीक है ना। देखिए अब यहाँ पे जानना ये ज़रूरी, जैसे डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर कहाँ पे, तो ये जनेवा स्विट्ज़रलैंड में, और यूनिसेफ का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यूयॉर्क में। डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का जो आपका हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है? ये है आपका ग्लैंड शहर, ग्लैंड स्विट्ज़रलैंड में। तो ग्लैंड एक शहर है, वहाँ पे है। फिर है लोगो ऑफ यूनि यूनेस्को, यूनेस्को कहाँ पे है आपका? पेरिस में। कहाँ पे है? पेरिस में, ठीक है। पेरिस कहाँ पे है? फ्रांस में। फिर है I L O, I L O का हेडक्वार्टर आपका कहाँ पे है? जिनेवा में, ठीक है ना। जिनेवा आपका है स्विट्जरलैंड में। फिर यूनेस्को का आप जान ही रहे हैं कहाँ पे है? पेरिस। चलिए तो इसका आंसर हो जाएगा option number A. 26 incorrect match आपको बताना है कि यहाँ पे कौन सा गलत है। देखिए सरोजिनी नायडू को हम कहते थे नाइटिंगेल ऑफ इंडिया, बिल्कुल ठीक है। बाल गंगाधर तिलक को कहते थे लोकमान्य, बिल्कुल ठीक है। दादा भाई नौरोजी को कहते हैं grand gold man of India, बिल्कुल ठीक है। और वल्लभ भाई पटेल को देश रत्न कहते थे, नहीं, वल्लभ भाई पटेल को हम देश रत्न नहीं कहते थे। देश रत्न किसे कहते थे हम? ये कहते थे हम डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। किसको कहते थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को, ठीक है ना। हमारे पहले कौन थे? राष्ट्रपति थे, ठीक। तो इन्हें हम कहते थे देश रत्न। तो यहाँ पे दोस्तों ये वीडियो खत्म होता है। वीडियो देख के आपको मज़ा आया कि नहीं आया, ठीक है ना। कमेंट में लिख के बताइए कि हाँ सर वीडियो देख के मज़ा आया, ठीक है, काफ़ी नॉलेज इंप्रूवमेंट हुई आपकी कि नहीं हुई, ये आप बताइएगा। और यहाँ पे है मेरा गूगल पे नंबर, देखिए यूट्यूब से मुझे उतने पैसे मिलते नहीं हैं, तो अगर आप कुछ हेल्प करना चाहते हैं तो इस नंबर पे गूगल पे कर सकते हैं, ठीक है। चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। Chapter number 4 science and technology में।